तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख और तारीख पे तारीख। तो गाइज यहाँ पे आखिर आ गया वो तारीख जब सन्नी पाजी के फैंस दिल खोल के सेलिब्रेट करेंगे उनके सबसे फेवरेट सुपरस्टार यानी कि सन्नी पाजी का दोस्तों बर्थडे। तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले हमारी तरफ से, Filmy Mouj की तरफ से सन्नी पाजी को उनके बर्थडे की ढेरों शुभकामनाएं। दोस्तों आज है 19 अक्टूबर। दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली कह सकते हैं कि 67 साल के हो गए हैं भाई साहब यहाँ पे सन्नी पाजी। गाइस 6 और 7 यानी कि 70 में सिर्फ 3 साल कम, और अभी भी स्क्रीन प्रेजेंस ऐसा कि भाई यहाँ 30 साल के एक्टर को पछाड़ दे। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका हमारे सन्नी पाजी स्पेशल एपिसोड में। देखो भाई, Sunny Deol का आज बर्थडे है। गदर 2 के बाद उनके फ़ैन मतलब गाइज अगर आ, मतलब वैसे तो स्टार्टिंग से ही बहुत ज़्यादा थे लेकिन सोए पड़े थे, लेकिन वो गाइज जग गए हैं। अब करोड़ों में दोस्तों उनके फ़ैन फॉलोइंग हो गए। अगर आप लोग उनकी कोई मूवी को अभी इसी हफ्ते रिलीज़ कर दो और देख लो कलेक्शन, तो गाइज इस तरीके का पावर हो गया है उनके अंदर। तो गाइज यहाँ पे सन्नी पाजी की ज़िंदगी से रिलेटेड दोस्तों हम लोग यहाँ पे कुछ आपको फैक्ट बताएंगे, कुछ अमेजिंग दोस्तों फैक्ट जो कि शायद आपको ना पता हो। और गाइज उनकी मूवी आ रही है यानी कि SDGM, यानी कि जिसको अभी हम लोग कह सकते हैं कि जट कहेंगे। ऑफिशियली गाइज जो जानकारी है वो आज आने वाला है। कितने बजे वो गाइज अनाउंसमेंट होगा उसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। तो इंटरेस्टिंग फैक्ट है, लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको सन्नी पाजी से रिलेटेड एटलीस्ट सारे वीडियोस, सारे अपडेट्स Filmy Mouj में मिलते रहें। तो गाइज यहाँ पे हम लोग कुछ भी बोलें और मैं यहाँ पे उनका जो SDGM है उसका फर्स्ट लुक कब आएगा उसके बारे में मैं आपको बताऊँ, उससे पहले उनकी ज़िंदगी से रिलेटेड दोस्तों मैं कुछ आपको तगड़े ऐसे गाइस जानकारी, ऐसे फैक्ट बताना चाहता हूँ जो कि मुझे नहीं लगता कि भाई आपको किसी ने बताया भी होगा। देखो भाई, सन्नी आप लोगों के हिसाब से ये एक कूल नाम है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इनका नाम यही रहा होगा? नहीं, सबके नाम अलग अलग हैं। जैसे कि अक्षय कुमार इंडस्ट्री में आके उन्होंने अपना नाम अक्षय कुमार रखा, लेकिन वो भाटिया, राजीव भाटिया थे। हाँ, तो गाइज यहाँ पे अगर हम लोग सन्नी पाजी की बात करें तो उनका नाम अजय सिंह देओल था। अजय सिंह देओल उनका नाम यही रखा गया था। लेकिन स्कूल कॉलेजों में उनको उनको निक नाम एक दिया गया था सन्नी, जो कि आगे चल के गाइज उन्होंने कैरी फॉरवर्ड किया और गाइज यहाँ पे नाम इतना फेमस हो गया कि भाई साहब क्या कहने। दोस्तों यहाँ पे अगर मैं आपको और भी ज़बरदस्त फैक्ट बताऊँ तो गाइज इन्होंने इंग्लैंड से थिएटर, इंग्लैंड से एक्टिंग का कोर्स किया है। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ये बस पिताजी थे एक्टर तो आ गए एक्टिंग करने। नहीं भाई, यहाँ पे एक्टिंग में उनका लोहा दिखता है। तो गाइस साफ तौर पे वो कह सकते हैं कि इंग्लैंड के बर्मिंघम कॉलेज से दोस्तों पढ़े हैं। मैं गाइस इसके अलावा मैं एक और ज़बरदस्त फैक्ट आपको बताना चाहता हूँ जो शायद आपको नहीं पता होगा। देखो भाई, आपको पता ही होगा कि सन्नी पाजी के करियर की सबसे बड़ी हिट मूवी थी गदर 1। हालांकि अब तो गदर 2 हो गई है, लेकिन गाइस गदर 1 जब रिलीज़ हुई थी ना दोस्तों, जब स्टार्टिंग में रिलीज़ हुई थी तो उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था उसको। बाद में जाके ऐसा गाइस मूवी वायरल हुई, ऐसा वायरल हुई कि भाई पंजाब में तो दंगे हो गए। यहाँ पे सुबह मतलब जो बेसिकली गाइस पाँच शो होते थे, नौ से बारह, बारह से तीन, तीन से छः और फिर गाइस रात छः से नौ, नौ से बारह। तो गाइस यहाँ पे डिमांड ऐसा कि भाई इसके शोज़ को दोस्तों सुबह छः बजे खोला गया। दोस्तों सुबह छः बजे शो खोला गया है, ये कोई आ, उस वक्त के लिए गाइस ये कोई आम बात नहीं थी, रेयर था भाई। सुबह उठ के कौन जाएगा भाई फिल्म देखने। तो गाइस यहाँ पे कुछ इस तरीके का गदर के वक्त सीन सिनारियो देखने को मिला। भाई गाइस देखो काफ़ी सारे लोगों को शायद पता ना हो, लेकिन भाई इन्होंने यानी कि सन्नी पाजी ने नेशनल अवार्ड भी जीत रखा है। उन्नीस सौ नब्बे में घायल जो गाइस उनकी मूवी आई थी, बेस्ट एक्टर का अवार्ड, नेशनल अवार्ड वो लेके गए थे गाइस। साथ ही साथ बेस्ट सपोर्टिंग आर्टिस्ट के तौर पे बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए उनको नाइनटीन नाइंटी थ्री में दामिनी जो मूवी आई थी उनमें दोस्तों उनको अवार्ड मिला था, नेशनल अवार्ड। तो जो लोग सोच रहे हैं कि नेशनल अवार्ड नहीं मिला तो भाई साहब गलत हो। बाकी दोस्तों एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है, एक मूवी आई थी दामिनी जिसके लिए उनको सपोर्टिंग आर्टिस्ट का जो बेस्ट जो नेशनल अवार्ड है वो मिला था। दोस्तों वो बेसिकली एक कैमियो था, मतलब कैमियो दोस्तों किरदार था, लेकिन यहाँ भाई जब वो गाइस अपनी कलाकारी में आए, मतलब गाइस ऐसी उन्होंने उन्होंने गाइस अदाकारी दिखाई, ऐसी अदाकारी दिखाई कि उसको थोड़ा सा और बड़ा किया गया। और भाई साहब उन्होंने जाके बड़े जो गाइस स्टार थे, जो मेन लीड रोल थे उसमें आ, उसको गाइस खा गए भाई। ये इस तरीके का दोस्तों परफॉर्मेंस था दामिनी में उनका, इस तरीके का दोस्तों रोल था उनका। और उनके डायलॉग अभी भी मेरे ख्याल से दोस्तों काफ़ी फेमस है। इवन एक तो मैंने स्टार्टिंग में डाला, यानी कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, मतलब कितना फेमस हुआ था दोस्तों। और मैं भी मेरे ख्याल से इन हाथों ने चूड़ियाँ नहीं पहनी, वो भी शायद इसी इसी मूवी का डायलॉग था। बाकी गाइज यहाँ पे अगर हम लोग बॉडी बिल्डिंग की बात करते हैं, ठीक है, सलमान खान और संजय दत्त ने दोस्तों बॉडी बिल्डिंग को काफ़ी ज़्यादा गाइज फेमस किया है इंडिया के अंदर, लेकिन इसकी शुरुआत सन्नी पाजी ने दोस्तों कर दी थी, वो भी देसी जिम वाला गाइज जो ट्रेनिंग है इतना नहीं करते थे, लेकिन देसी जो यहाँ पे उनके गाइज ये ये थे ट्रेनिंग थे, यानी कि फिजिक ट्रेनिंग, ये काफ़ी फेमस हुआ। इवन यहाँ हॉलीवुड के सिल्वेस्टर स्टेलन को भी दोस्तों उन्होंने कई बार ट्रेनिंग दी थी, ये फैक्ट है। बाकी गाइज एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है, सन्नी पाजी दोस्तों आप लोगों को लगता होगा कि सिर्फ एक्टर है, लेकिन उन्होंने अपने इंटायर करियर में दो मूवी को डायरेक्ट भी किया है। एक दिल लगी उन्नीस सौ निन्यानवे में आई थी, और एक तो मेरे ख्याल दो हज़ार सोलह में घायल्स रिटर्न्स, घायल्स वंस अगेन, हाँ, इसको भी डायरेक्ट किया था। हालांकि दिल लगी तो, तो फिर भी गाइज काफ़ी ठीक ठाक कमाई कर ली थी, लेकिन घायल वंस अगेन को सिरे से नकार दिया गया था। तो गाइज ये कुछ रोचक तथ्य थे जो मुझे पता थे, वो मैंने आपको बताया। आप, आपको कुछ पता होगा कमेंट बॉक्स में बताना। बाकी गाइज यहाँ पे अब हम आते हैं यहाँ SDGM, यानी कि यहाँ पे भाई साहब वो मूवी जो अब रिपब्लिक डे पर रिलीज होगी, यानी कि जट कहा गया है इसको। देखते हैं कि फर्स्ट लुक में क्या नाम दोस्तों सामने आता है, लेकिन मैं एक्साइटेड हूँ। बताया जा रहा है कि 10 बजे दोस्तों इसका ऑफिशियली अनाउंसमेंट हो सकता है, 10 या 11 बजे। आ, तो इस बीच दोस्तों आप लोग तैयार रहना। मैत्री मूवी मेकर दोस्तों एक पोस्टर रिलीज करेगा, उसमें टाइटल होगा विथ रिलीज डेट।
देखते हैं कि भाई सन्नी पाजी का दोस्तों किस तरीके का रूप रंग होगा। मैं यहाँ पे एक ज़बरदस्त मास जो, जो गाइज अपीलिंग जो करेक्टर है उसकी कल्पना कर रहा हूँ। अगर मूवी का नाम जट है तो यहाँ पग भी होगा, और पग है तो फिर यहाँ गदर की यादें आएंगी, मज़ा आ जाएगा। देखते हैं कि दोस्तों अब ये साउथ वाले हमारे हमारे जो ही मैन है, हमारे जो गाइस सुपरस्टार को कैसे प्रस्तुत करते हैं। एक्सपेक्टेशन बहुत हाई है क्योंकि साउथ के डायरेक्टर कभी निराश नहीं करते। अगर अभी आपको शक है तो एटली कुमार की एक बेबी जॉन आ रही है, उसमें भाई जैकी श्रॉफ का जाके लुक देखो, किरदार देखो। जैकी श्रॉफ से तो भाई बहुत लाख गुना अच्छे लगते हैं भाई सन्नी पाजी। आपका क्या कहना है बताओ भाई। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।